हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Chandan Acharjee and welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे unloading क्या है एंड इमेंस सॉफ्टवेयर के अंदर unloading हम कैसे करेंगे। पर इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात कहना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो unloading क्या है? जब आप व्हीकल को अनलोड करके फ़िश अपने कस्टमर को देते हैं तो इस प्रोसेस को unloading कहते हैं। unloading में सिर्फ ये हिसाब रखा जाता है कि आपने कौन सी कस्टमर को कौन सी डेट में कौन सी व्हीकल से कितनी कैरेट फ़िश दिया है। तो unloading यही है। तो आइए देखते हैं कि इमेंस सॉफ्टवेयर के अंदर हम unloading को कैसे एंट्री करेंगे। जब आप इमेंस सॉफ्टवेयर में unloading को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह की इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो आइए समझते हैं कि किस तरह से हम unloading को एंट्री करेंगे। unloading स्क्रीन पे पहला जो ऑप्शन है वो है इनवॉइस नंबर। इनवॉइस नंबर एक सिस्टम जनरेट या फिर ऑटो जनरेट नंबर है जो सिस्टम इसको ऑटोमेटिकली वन टू थ्री करके जनरेट करता है। नेक्स्ट ऑप्शन है इनवॉइस डेट। जिस डेट पे आप unloading कर रहे हैं उस डेट को आपको यहाँ पे डालना होगा। नेक्स्ट ऑप्शन है कस्टमर नेम। यहाँ पे आपको कस्टमर की नेम सिलेक्ट करना होगा जिसे आप unloading करना चाहते हैं। देन है व्हीकल नंबर। ये व्हीकल नंबर वही व्हीकल नंबर है जिस गाड़ी से आपने उस कस्टमर को कैरेट दिया है। व्हीकल नंबर सिलेक्ट करने के बाद जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की एक इंटरफेस ओपन होगा जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। पैकिंग चार्ट के अंदर आप जो भी कैरेट डिटेल्स एंट्री करेंगे वो यहाँ पे आपको शो होगा। आप अपने कस्टमर को जितनी भी कैरेट दिया है उसकी पूरी डिटेल आप यहाँ से सर्च करके उस कैरेट को आप उस कस्टमर को मेंशन करेंगे या फिर अलॉट करेंगे। इस विंडो से कैरेट को सिलेक्ट करने के लिए जो प्रोसेस है, पहले आपको रैंडम कैरेट नंबर डाल के आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं उस कैरेट नंबर को, एंड then जब आप F5 press करेंगे कीबोर्ड से तो ऑटोमेटिकली वो सिलेक्ट हो जाएगा एंड वो साइड में जो एक जगह है उसके अंदर आ जाएगा। इस तरह से आप जितनी भी कैरेट अपने कस्टमर को देंगे या फिर अलॉट करेंगे वो आप पहले सिलेक्ट करेंगे वन बाई वन। जब ये सिलेक्शन हो जाएगा कम्प्लीटली तब आप ओके बटन पर प्रेस करेंगे एंड जब आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो ये विंडो क्लोज हो जाएगा एंड जो भी कैरेट डिटेल्स आपने सिलेक्ट किया है इस विंडो से वो मेन विंडो के अंदर वो ऑटोमेटिकली लोड हो जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। एंड then इस unloading को सेव करने के लिए आपको सिंपली सेव बटन पे क्लिक करना होगा। इसी तरह से आप इमेंस सॉफ्टवेयर के अंदर जितनी भी unloading आपको करना है वो वन बाय वन यहाँ पे आप कर सकते हैं।
अगर आपको इमेंस सॉफ्टवेयर के अंदर unloading की पूरी डिटेल्स देखना है तो आप इस तरह से देख सकते हैं जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। unloading क्या है और इमेंस सॉफ्टवेयर में आप unloading को कैसे एंट्री करेंगे वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको unloading रिलेटेड कुछ क्वायरीज है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा।